सत्ता का दूसरा कार्यकाल और सवाल अभी विपक्ष से। सवाल तो उससे होगा जिसके हाथ में ताकत हो, जिसके हाथ में पुलिस हो, संस्थाएं हो और मीडिया जिसके सामने नतमस्तक हो। सवाल तो उससे होगा ना। एक तो चोरी, ऊपर से सीना जोरी। तो दूसरों पर जब आप भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं और दूसरों के कथित भ्रष्टाचारी आपके पार्टी में शामिल हो जाएं, तो सही कहा था ना शहनाज ने, बात यहां खत्म नहीं होती। अमित जी ने जोरदार हमला बोला trinamool Congress पर यह कहते हुए कि trinamool Congress में वंशवाद चला आ रहा है। उनका हमला कहीं ना कहीं Mamta Banerjee पर था। क्या कहा Amit Shah ने, आप खुद सुनिए।
trinamool Congress में सवाल नेतृत्व के अप्रोच का है। मैं मानता हूं सबके भतीजे राजनीति में नहीं है, आप मेरी बात समझ पाते होंगे। लीडरशिप के अप्रोच का है और भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति में परिवारवाद है ही नहीं, भ्रष्टाचार है ही नहीं, ना टोलबाजी करने की संस्कृति।
मान लिया, मान लिया कि आपने कहा कि भाई trinamool Congress में वंशवाद है, तो अमित जी मैं चाहूंगा कि आप कुछ चेहरों पर गौर कीजिए। सबसे पहले आपकी स्क्रीन्स पर वसुंधरा राजे सिंधिया और उनके बेटे दुष्यंत। वसुंधरा तो खुद एक राजसी परिवार से आती हैं, जी हां, और उनके बेटे दुष्यंत इस वक्त राजस्थान में खास मुकाम रखते हैं या नहीं, तो बताइए ना। उनका कुत्ता कुत्ता और आपका कुत्ता।
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
हम्म, आगे पीयूष गोयल, आपके अपने रेल मंत्री। क्या मुझे आपको बतलाने की जरूरत है कि पीयूष गोयल के पिता और उनके दादा राजनेता थे या नहीं थे? आगे गौर कीजिए। Anurag thakur, जी हां, ये वही Anurag thakur हैं जो वित्त राज्य मंत्री हैं और अपने पास टाइम में जनसभाओं में जाके कहते हैं कि देश के गद्दारों को गोली मारो। हम्म, तो ये सज्जन जो हैं, मुझे बताने का कष्ट करें अमित जी कि हिमाचल प्रदेश के किस मुख्यमंत्री के बेटे रहे हैं। बात यहां नहीं रुकती। आपकी स्क्रीन्स पर पूनम महाजन, नाम से समझ गए होंगे, स्वर्गीय प्रमोद महाजन की बेटी। अब आगे देखिए पंकजा मुंडे, बताइए मुझे पंकजा मुंडे और स्वर्गीय गोपीनाथ मुंडे के बीच में क्या ताल्लुकात थे? उनकी बेटी थी या नहीं थी, बताइए ना। आगे देखिए प्रवेश साहिब सिंह। मैं जानता हूं कि आप में से कई लोग इस बात पर विश्वास नहीं करेंगे कि प्रवेश साहिब सिंह दरअसल Delhi के पूर्व मुख्यमंत्री साहिब सिंह के बेटे हैं, क्योंकि देखिए साहिब सिंह जो है ना, बहुत ही सौम्य स्वभाव के, बहुत ही शालीन स्वभाव के व्यक्ति रहे हैं और उनके मुंह से मैंने आज तक किसी के लिए कोई गाली गलौज नहीं सुना। मगर ये सज्जन जो कि उनके बेटे हैं, ये तो आपको याद है इन्होंने क्या कहा था कि शाहीन बाग के लोग आपके घर में घुस के आपकी बेटियों का बलात्कार करेंगे। ये सज्जन सांसद हैं और ये भी वंशवाद की परंपरा को आगे बढ़ा रहे हैं। और अब तो आपके यहां पर नए डिनेस्ट्स आ गए हैं। आपकी स्क्रीन पर महाराजा ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनके पिता कौन थे, क्या मुझे आपको बताने की जरूरत है? हुँ? और सोने पे सुहागा, अमित जी जब आप हमला कर रहे हैं trinamool Congress पर, वंशवाद का आरोप लगा रहे हैं, तो कृपया इस शख्स पर गौर कीजिए। हम्म, इनके गोल्डन टच, अ, माफ कीजिएगा, इनके माइडस टच के बारे में कौन नहीं जानता। अब आप कहेंगे ये माइडस टच क्या है? पुराने जमाने में एक राजा हुआ करता था, वो जिस चीज को छूता था वो सोने की बन जाया करती थी। जी हां, Jay Shah. Jay Shah किसके बेटे हैं आप नाम से समझ गए होंगे, मगर Jay Shah bcci में खास मुकाम रखते हैं। न ये क्रिकेटर हैं, न इन्हें क्रिकेट की कोई बहुत जानकारी है, मगर अमित शाह जी के बेटे होने के चलते इनको ये मुकाम भी मिल गया। तो अमित जी ये बात हजम नहीं होती जब आप कहते हैं कि साहब trinamool Congress में वंशवाद भरा हुआ है। तो शहनाज ने क्या कहा था, फिर सुनिए।
ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੋਮੀ, ਸਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਕੁੱਤਾ।
दोस्तों ये बात तय है कि पश्चिम बंगाल।